इंदौर के बानगंगा थाना क्षेत्र में मंगलवार शाम बड़ा हादसा हो गया। यहाँ थाने के पास ब्रिज के उतार पर दो बाइक पर पीछे से आई क्रेन चढ़ गई। इस हादसे में दो नाबालिग भाई समेत चार लोगों की मौत हो गई, जबकि 40 साल की एक महिला का पैर टूट गया। उसे अरविंद अस्पताल में भर्ती कराया गया है। पुलिस ने क्रेन के ड्राइवर को हिरासत में ले लिया है।
अपर कलेक्टर अजय देव शर्मा ने कहा कि प्रथम दृष्टया यह जानकारी सामने आई है कि क्रेन के ब्रेक फेल हो गए थे। क्रेन बस के पीछे चल रही थी और बेकाबू होकर दो बाइक पर चढ़ते हुए आगे निकल गई। टीआई राजेंद्र सोनी ने बताया, सीसीटीवी फुटेज सामने आया है, इसमें क्रेन रफ्तार से आगे चल रही है, दोनों बाइक को कुचलते हुए दिखाई दे रही है। हादसे के चलते बानगंगा बीच के दोनों ओर लंबा जाम लग गया। टीआई ने कहा कि हादसा कैसे हुआ, यह जांच का विषय है। परिवार ने बताया, मृतकों में शामिल रितेश उम्र 16 वर्ष और शरद उम्र 6 वर्ष दोनों सगे भाई है। इनकी मां शारदा गंभीर घायल हुई है, उसके दोनों पैरों में फ्रैक्चर हुआ है, जबकि शारदा की बहन के बेटे राज उम्र तेरह साल की मौत हो गई है। सभी रेवती में शारदा के भाई की बेटी की शादी में आए थे। यहाँ से सभी अपने गांव काली देवी, झाबुआ व डबल चौकी लौट रहे थे।
पुलिस ने प्रथम प्रयास में चारों डेड बॉडीज को हॉस्पिटल पहुंचाया है। जो घायल थी एक महिला, उसको भी हॉस्पिटल पहुंचाया है। और अब ये इन्वेस्टिगेशन का विषय है कि एग्जैक्टली हुआ क्या है।